दोस्तों सैमसंग गैलेक्सी ए सीरीज़ का एक और स्मार्टफोन लॉन्च होने जा रहा है जिसका नाम है गैलेक्सी A03। हालांकि ये किसका अपग्रेड वर्जन है शायद आपको पता होगा, लेकिन मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि ये बिल्कुल ही कंफर्म हो चुका है कि ये लॉन्च होने में कुछ भी देरी नहीं लगेगी। जैसे कि बता दूं कि एफसीसी सर्टिफिकेशन के हिसाब से गीक बेंच मार्क यहाँ पे लिस्टिंग में पाया गया है कि जिसको तुरंत लॉन्च करने की ओर इशारा कर रहे हैं। यहाँ यूएस में जो एफसीसी लिस्टिंग के हिसाब से 5000 थाउजेंड एम एच की बैटरी है और इसमें दूसरी ओर गीक बेंच के लिस्टिंग के इशारा से Samsung Galaxy A03 smartphone में यूनिसोक एसओसी प्रोसेसर के साथ है, जिसके साथ दो जी बी रैम है फिलहाल। और यहाँ पे जो अपग्रेड वर्जन की बात मैं कर रहा था, और ये माना जा रहा है कि ये बजट फ़ोन तो होगा, साथ ही में गैलेक्सी A02 के अपग्रेड वर्जन पर लॉन्च होगा। जैसे कि मैंने बताया कि यूएस एफसीसी के लिस्टिंग के हिसाब से सैमसंग गैलेक्सी A03 में फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी दी जा रही है। और नेटवर्क कनेक्टिविटी की बात करूं तो यहाँ पर लिस्टिंग के हिसाब से फ़ोन में 5G connectivity नहीं मिलेगी। और N F S C listing के हिसाब से यहाँ पे सैमसंग में फ़ोन का model S M A A zero three two M होगा। हालांकि गीक बेंच लिस्टिंग में फ़ोन का model number S M A zero three two F list है। ये इशारा से मिलता है कि ये फ़ोन कई वेरिएंट में आ सकते हैं। वेरिएंट बहुत ही दमदार होगा जब भी आएगा। गीक बेंच के लिस्टिंग के हिसाब से ए जीरो थ्री फोर में न्यूज़ एक S C nine eight three six के प्रोसेसर जो कि दो जी बी रैम के ओर इशारा मिल रहा है और यहाँ पे तीन जी बी वेरिएंट में आ रहे हैं, फिर उसके बाद चार जी बी में आ रहे हैं। तो इससे पता चलता है कि दो से तीन वेरिएंट में आपको देखने को मिलेगा। हालांकि एंड्रॉयड 11 पर भी काम करेगा। इन सब के अलावा फ़ोन में एक और स्पेसिफिकेशन की जानकारी फ़िलहाल सामने अभी तक नहीं आई है। दोनों ही लिस्टिंग के हिसाब से ये सैम मोबाइल के जो पब्लिश की गई थी वो भी अटकलें लगाई जाएगी जीरो थ्री फ़ोन में साल के अंत तक लॉन्च होगा। और यहाँ पे दोस्तों जो बता दूं कि ये आ, इस फ़ोन से जुड़ी किसी भी जानकारी का ऐलान सैमसंग के ज़रिए से नहीं किया गया है, लेकिन ये है कि ए ज़ीरो टू के अपग्रेड वर्जन होगा। दोस्तों बस उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगी। वीडियो को पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और मिलता हूँ मैं ऐसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।